अगर आप लोगों को नहीं पता होगा तो आज किसी से वाटसाइप के उपर वीडियो को बात कर रहे है और बात करने के बाद अगर आप ये देखना चाते है कि उसकी स्क्रीन के अंदर क्या चल रहा है या फिर अगर आप यहाँ पर किसी प्रेजन्टेशन को पेश कर रहे है या फिर किसी की अगर हेल्प कर रहे है कि तुझे अपने मोबैल के अंदर इस तरीके से सेटिंग करना है तो ऐसे में स्क्रीन शेरिंग है काफी बड़ा आपके लिए कॉंट्रिविशन कर सकता है इस के उप्षन को अड़ कर दिया गया है यहाँ पर आप देख सकते कि एक मोबैल के फ्रेम में एक एक एक्जिक की तरह आपको देखने को मिल रहा है अब एक्चल में यह क्या है किस तरीके से काम करता है तो इसकी लिएना सबसे पहले आपको जिसके भी साथ में वीडियो कॉल कर करना है क्लिक करने के बाद आप आपको कुछ बेसिक से जो चीजे अलाव अगेरे की है वो पूछता है क्यूंकि यहाँ पर आप अपनी कम्प्लीट स्क्रीन को शेयर कर रहे है इसलिए यहाँ पर आपका मोबाइल वाटसाप और आपको गूगल एक हिंट देगा या फिर व उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो स्क्रीन आपके हाँ पर मोबाइल के उपर चल रही है अगर आपने सामने वाले को मतलब अगर आपकी तरफ से स्क्रीन शेयर वाल ऑप्शन अगर इनेबल किया है तो आपकी जो स्क्रीन है वो सामने वाले के मोबाइल के अंदर आपको on करना है या फिर यहाँ पर अगर वो देखना चाहता है कि आपके mobile के अंदर किस तरीकी की चार्ट चल रही है आपने किस-किस से अगर चार्ट की है तो ऐसे में फिचर काफी जादा काम में आ सकता है जिसके अंदर बिना किसी में बात कर रहा हो तो बट यहाँ पर उसी लोगों को भी कुछी समझाते है और वैसे अगर समझ में नहीं अगर आ रहे तो भी वीडियो कॉल चुरू हमिने से उनको समझा सकते है कि आपको अपने mobile के अंदर यहाँ यहाँ पर जाना है अब याद रहे यहाँ पर सामने वाला आपके mobile के अंदर किसी भी तरीके का कोई भी moment नहीं कर सकता है वो जस्ट आपके screen को देख सकता है कि आप अपने screen के ओपर क्या activity कर रहे है और उसको आप cash show करवा रहे है उसके अलावा वो किसी भी तरीके से यहाँ पर इसको मतलब handle नहीं कर सकता दूसरी बात यह end-to-end encrypted है अगर आप उसको अपने screen को अगर share कर रहे है तो definitely यहाँ पर WhatsApp और आपके अलावा सारी यहाँ पर आपके और उस बंदे के अलावा third person या फिर WhatsApp खुद आपके कुस screen recording को नहीं कुस screen share को नहीं देख पाएगा because यहाँ पर end-to-end encryption लगा हुआ है और end-to-end encryption का यही मतलब है कि जिससे आप बात कर रहे हैं और जो आप है उसके अलावा third किसी भी बंदे को आपकी screen share या फिर आपकी information नहीं जाएंगी और जो भी चीज़े अगर जाती बिए तो वो encrypted रहेंगी इसको बोलते है end-to-end encryption तो इस तरीके से आप WhatsApp के उपर किसी की भी साथ में अपनी screen को share कर सकते है अब इसको आप चाहे अच्छे काम के लिए लो चाहे बुरे काम के लिए लो आपके उपर depend करता है बढ़ एक काफे बड़िया feature है मैं आपको यह कहूँगा कि बढ़िया वेक के अंदर use करो जिससे आपको काफे ज़्यदा फायदा हो सकता है presentation के लिए आपको zoom के उपर जिस तरीके से आप video call करते है या फिर आप any desk को अगे रही है फिर ऐसी अगर आप family share वाले application को अगर यूज़ करते है तो वहापर आपको नहीं करना होगा तो होप करता हो कि आपको सारी चीज़े समझ में आच चुका होगा कि किस तरीके से हम अपने whatsapp के उपर इस feature को यूज़ कर सकते है जो कि screen share का है और किस तरीके से हम अपने screen को अपने friend के साथ share कर सकते है और यही ता इस video के अंदर complete tutorial screen share के बारे में होप करता हो कि आपको समझ में आच चुका होगा कि किस तरीके से whatsapp screen share को यूज़ करना है अगर आपको अप तक whatsapp के उपर screen sharing option नहीं मिला है अगर आपको वीडियो को लाइक करो आपने दोसे को साथ share करो इससे तरीकी की और informative and amazing videos के लिए चानल को subscribe करके bell notification को दो से on कर दो मिलते किसे next video में तब तक लिए thanks for watching बाबाई